सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूँ Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली कर्रेंट अफेयर्स के एक खास सेगमेंट जिसका नाम है साप्ताहिक MCQ. इसमें जो डेली कर्रेंट अफेयर्स के वीडियो हम प्रतिदिन आप तक पहुंचाते हैं उसमें कवर किए गए टॉपिक से कुछ मल्टी चॉइस क्वेश्चंस या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके सामने रखे जाते हैं, जिनको सॉल्व करके आप चेक कर सकते हैं कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है या नहीं। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर बात करेंगे साप्ताहिक MCQ के अपने प्रोग्राम पर। आइए हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस पर। इन जो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आएंगे उनको ध्यान से देखिए, उनको समझने का प्रयास करिए और सही उत्तर दीजिए, सटीक उत्तर दीजिए, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करना है। आइए हम बात करते हैं सबसे पहले प्रश्न पर। भारतीय रेलवे के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कर सही कूट का चयन कीजिए। अब देखिए, कथन सभी मैं आपकी स्क्रीन पर रख दे रहा हूं और आप इन कथनों में से डिसाइड कर लीजिएगा कौन से सही हैं और कौन से गलत। अपने आप जो विकल्प होंगे वह आपको डिसाइड करने आपके लिए आसान हो जाए। कथन पहला, देश में पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन 1925 में चलाई गई थी। कथन दो, आज़ादी के समय भारत को उस समय का 60% नेटवर्क प्राप्त हुआ था। किस चीज़ का? रेलवे नेटवर्क का। कथन तीन, रेलवे में सबसे बड़ी हड़ताल आज़ादी के बाद 1978 में हुई थी। कथन चार, 1 जुलाई 2020 को रेलवे ने 2000 ट्रेनों का परिचालन बिल्कुल सही समय पर किया। अब देखिए आपके पास क्या विकल्प है। उपरोक्त कथनों में से या कथन में से सही कथनों के विकल्प का आपको चयन करना है, अर्थात यह बताना है कि कौन-कौन से कथन आपके सही थे। आइए एक बार फिर से मैं आपको कथन दिखा देता हूं, फिर से स्क्रीन पर देखिए, और आप इनमें से डिसाइड कर लीजिए कौन-कौन से कथन सही हैं। एक एक करके कथनों की बात करें तो देश में पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन 1925 में चलाई गई थी, ये बिल्कुल सही है। दूसरा, जब हम आज़ाद हुए तो उस समय बंटवारा हुआ, तो बंटवारे के समय रेलवे नेटवर्क का भी बंटवारा हुआ और इसके कारण उस समय जो बनाया गया रेलवे नेटवर्क था उसका लगभग 40% जो हिस्सा वह पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान के रूप में पाकिस्तान में चला गया। तो ये जो दोनों कथन है बिल्कुल सही है। लेकिन जो कथन तीसरा है कि रेलवे में सबसे बड़ी हड़ताल आज़ादी के बाद 1978 में हुई थी, ये बिल्कुल गलत है। ये जो है कि 74 में हुई थी, अर्थात 4 साल का यहाँ पर डिफरेंस किया गया है। वह सिर्फ इस चेक, इसे चेक करने के लिए कि आखिर डेटा को भी आप याद रख पा रहे हैं या नहीं।
तो कुल मिलाकर कथन तीन आपका गलत है। उसके बाद कथन जो चौथा है वह है कि 1 जुलाई 2020 को रेलवे ने 2000 ट्रेनों का परिचालन बिल्कुल सही समय पर किया, ये गलत है। 2000 ट्रेनों का परिचालन नहीं किया, बल्कि सिर्फ और सिर्फ लगभग 200 ट्रेनों का परिचालन किया। और इसी के कारण मैंने वीडियो में आपको बताया भी था कि 200 लगभग ट्रेनों को सही समय पर चला देना ये बहुत बड़ा अचीवमेंट नहीं है। अचीवमेंट तब है जब हम लगभग साढ़े तेरह हजार से अधिक जो ट्रेनें सभी चल रही हैं वो ट्रैक पर हों, वह चल रही हों, और तब हम सही समय पर चलाकर कोई इतिहास बनाएं तो बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। लेकिन कुल मिलाकर इस तरह से कथन तीन और चार गलत हुए। हमारे पास जो सही आंसर होगा वह होगा एक और दो, और हमारा विकल्प होगा बी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। विवेक देवराय कमेटी के संदर्भ में कथनों पर विचार करिए। इस कमेटी का गठन वर्ष 2014 में किया गया था, जिसने अपनी रिपोर्ट वर्ष 2015 में दे दी थी। कथन दूसरा है, इसमें ट्रेन परिचालन को निजी क्षेत्र के लिए खोलने की सिफारिश की थी। कथन तीसरा, रेलवे में विकेंद्रीकरण की बात भी इस समिति ने की थी। चौथा कथन है, रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण के लिए एक अलग कंपनी बनाने का सुझाव भी इस कमेटी ने दिया था। आप देखिए, उपरोक्त कथन या कथनों में से असत्य कथन का चयन करना है। एक एक करके कथनों का परीक्षण कर लेते हैं। सभी कथन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। इस देखिए, ये कथन है कि विवेक देवराय कमेटी का गठन वर्ष 2014 में किया गया था, बिल्कुल सही है। इसने रिपोर्ट भी अपनी वर्ष 2015 में दी थी और ये बिल्कुल सही है। इस कमेटी का जो गठन हुआ था वह हुआ था कि कैसे हम रेलवे को बहुत इफिशिएंट बनाएं, जो उसमें नियुक्तियां होती हैं रेलवे बोर्ड से संबंधित उसको कैसे हम और अच्छे तरीके से कर सकते हैं, और रेलवे में जितनी भी संभावनाएं चुनौतियां हैं उनको ओवरऑल उसको देखना था। तो इस संदर्भ में जो पहला कथन है बिल्कुल सही है। और कथन दूसरा जो है कि इसमें ट्रेन परिचालन को निजी क्षेत्र के लिए खोलने की सिफारिश की थी, ये बिल्कुल सही है। तीसरा जो है कि रेलवे में विकेंद्रीकरण की भी बात की थी, बिल्कुल सही है। कमेटी ने कहा था कि जो ग्राउंड लेवल पर, छोटे लेवल पर जो कार्य हो रहे हैं वो केंद्र के स्तर पर निर्देशित होते हैं, और चूंकि जो फील्ड लेवल की जो अनुभव हैं वह अलग हैं, और जबकि सरकारी मशीनरी जो ऊपर से डिसीजन लेती है तो उसके अनुभव कुछ अलग होते हैं, इसलिए विकेंद्रीकरण की बात इसमें कही गई थी। साथ ही साथ रेलवे में चूंकि बहुत बड़ा निर्माण होता है और इसलिए इन उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एक अलग कंपनी बना दी जाए जो सिर्फ और सिर्फ रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करे, ये बात भी कहा गया था। अर्थात हमें चुनना था असत्य कथन, लेकिन कोई भी असत्य कथन हमें नहीं मिला, इसलिए आंसर होगा हमारा डी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर जो कि आपकी स्क्रीन पर है। तेल अर्थात डीजल और पेट्रोल की कीमतों के संदर्भ में सत्य कथन का आपको चयन करना है।
कीजिए सत्य कथन का चयन। तेल की कीमत तभी बढ़ती है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सत्य नहीं असत्य कथन का चयन करना है, गलती है, टाइपिंग मिस्टेक है। तो आपको अब देखिए तेल और की कीमतों के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करना है। तेल की कीमत तभी बढ़ती है जब कच्चे तेल के मूल्य में वृद्धि होती है। अगला स्टेटमेंट है, तेल पर एक्साइज ड्यूटी भारत में ज़्यादा लगता है। तीसरा है, तेल पर लगने वाला एक्साइज ड्यूटी का बोझ ग्राहकों पर पड़ता है। चौथा विकल्प है कि 2014 के बाद तेल की कीमत तेल कंपनी द्वारा निर्धारित की जाती है। आपको चुनना है असत्य कथन, जो कि तेल अर्थात डीजल पेट्रोल के संदर्भ में यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आपने असत्य कथन डिसाइड कर लिया होगा। अगर आपने असत्य कथन माना है ये तो बिल्कुल सही है। आप तेल की कीमत तभी बढ़ती है जब कच्चे तेल के मूल्य में वृद्धि हो, ऐसा जरूरी नहीं है। मैंने तेल के दाम कैसे बढ़ते हैं कैसे कम होते हैं उसको लेकर बताया था, और मैंने ये भी कहा था कि वर्तमान संदर्भ में भी अगर हम देखें तो अंतर्राष्ट्रीय रूप में कच्चे तेलों की जो कीमत है उसमें बहुत ज़्यादा उछाल देखने को नहीं मिला। बावजूद हमारे यहाँ पे लगभग अस्सी रुपये के नियर अबाउट पेट्रोल और डीजल की कीमत ये बताती है कि कुछ और फैक्टर हैं, और उसी में मैंने डिस्कस किया था सबसे बड़ा जो फैक्टर है वह है एक्साइज ड्यूटी और राज्यों के द्वारा लगाए जाने वाला वैट। अर्थात जो एक्साइज ड्यूटी होती है और जो वैट होता है, कई बार तो यह पचास प्रतिशत तक होता है तेल की कीमत का, अर्थात जितना भी मूल्य है उसका आधा केवल एक्साइज ड्यूटी और वैट होता है, तो इसके वजह से भी तेल, तेल के मूल्यों में अंतर आता है। फिर मैंने कहा था कि रुपए का जो मुद्रा का जो अवमूल्यन होता है उसके वजह से, तो कई चीज़ें मैंने उसमें बताया था। तो यह जो तेल की कीमत तभी बढ़ती है जब कच्चे तेल के मूल्य में वृद्धि होती है, गलत है। अगर कच्चे तेल के मूल्य में वृद्धि ना हो लेकिन जो हम आयात कर रहे हैं उस पर एक्साइज ड्यूटी या ज़्यादा बढ़ा दें अगर, तो भी क्या हो सकता है, तेल के मूल्य में वृद्धि हो सकती है। जैसे मान लीजिए इस समय हम कहें कि अगर एक्साइज ड्यूटी दस रुपये मान, एक, एक उदाहरण ले रहे हैं हम कि दस रुपये अगर लग रहा है, उसको सरकार कहे कि नहीं वो पंद्रह रुपये लगेगा, तो तेल के मूल्यों में क्या हो जाएगा, अपने आप वृद्धि हो जाएगा। तो यह जो स्टेटमेंट है गलत है, बाकी जितने भी स्टेटमेंट लिखे हैं वह सब सही हैं। अगला प्रश्न जो है कि आपकी स्क्रीन पर गेहूँ के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चलिए करते हैं। हाल ही में केंद्र को बेचे गए, ध्यान दीजिएगा भेजे ले गए लिखा है तो यहाँ पे शब्द सुधार कर लीजिए। हाल ही में केंद्र को बेचे गए गेहूँ के मामले में मध्य प्रदेश ने पंजाब को पीछे छोड़ दिया है। कथन दो, पिछले एक दशक में पंजाब का, पंजाब में गेहूँ का उत्पादन घटा है। कथन तीन, पंजाब में गेहूँ का प्रति हेक्टेयर उत्पादन मध्य प्रदेश से बावन प्रतिशत ज़्यादा है। उपरोक्त कथनों में से असत्य कथन का हमको चयन करना है। एक एक करके कथनों का परीक्षण करें तो हाल ही में केंद्र को बेचे गए गेहूँ के मामले में मध्य प्रदेश ने पंजाब को पीछे छोड़ दिया, बिल्कुल सही है। और इसके पीछे का जो प्रमुख कारण यह है क्योंकि इधर एक दशक में अगर देखें तो जो मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है, गेहूँ का उत्पादन बढ़ा है। और जब गेहूं का उत्पादन बढ़ा है तो इसके वजह से ओवरऑल गेहूं क्या हुआ है, ज़्यादा हुआ है। जब ज़्यादा गेहूं हुआ है तो उसने एफसीआई के माध्यम से केंद्र सरकार को मध्य प्रदेश ने ज़्यादा गेहूं बेचा है, क्योंकि वहाँ पर बहुत बड़े एरिया में हुआ। जबकि पंजाब में क्या हुआ है कि यहाँ पर गेहूं का उत्पादन में कमी नहीं आई है, बल्कि क्या है कि यहाँ का जो गेहूं का एरिया है वो लगभग लगभग उतना ही है जितना कुछ सालों पहले था। स्वाभाविक है जब पंजाब में क्या है गेहूं का क्षेत्रफल नहीं बढ़ा है उतना ही है, दूसरी तरफ एमपी में क्षेत्रफल बढ़ता जा रहा है, तो स्वाभाविक है जब क्षेत्रफल बढ़ेगा तो उत्पादन बढ़ेगा, इस वजह से पंजाब क्या हो गया, पीछे छूट गया। ओवरऑल अगर देखें तो पंजाब में प्रति हेक्टेयर उत्पादन जो है कि मध्य प्रदेश की तुलना में बावन प्रतिशत सही है, बिल्कुल सही है। अर्थात अगर आप जो क्षेत्रफल देखें गेहूँ का पंजाब और मध्य प्रदेश में तो लगभग तीन गुने का अंतर है। और इसकी वजह से क्या हुआ है, मध्य प्रदेश ने इस बार अभी हाल में आए डेटे के अनुसार क्या हुआ है कि मध्य प्रदेश ने गेहूँ पंजाब की तुलना में ज़्यादा बेचा है। तो कुल मिलाकर हमें चुनना असत्य कथन, लेकिन कोई भी असत्य कथन नहीं है। अगर देखिए हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। वेस्ट बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करते हैं विचार। कथन पहला, यह जॉर्डन नदी के पश्चिम में स्थित क्षेत्र है जो फिलिस्तीन तथा इजराइल के मध्य विवाद का कारण है। कथन दूसरा, 1967 में इस पर इजराइल का नियंत्रण है, लेकिन यह इजराइल का भाग नहीं है। ध्यान दीजिए, 1967 से इस पर इजराइल का नियंत्रण है, लेकिन इजराइल का भाग नहीं है। कथनों को ध्यान से सुनिएगा। कथन तीसरा, इसका क्षेत्रफल लगभग 6555 वर्ग किलोमीटर है, जिसमें 150 इजरायली सेटलमेंट है। कथन चार, यहाँ पर बढ़ती इजरायली हस्तक्षेप को 1949 के जिनेवा संधि का उल्लंघन बताया जा रहा है। अब आपको क्या करना है, सत्य कथन के कूट का चयन करना है। एक एक करके कथनों पर विचार कर लीजिए, अपने आप सत्य कथन पता चल जाएगा। तो जैसा कि लिखा है कि यह जॉर्डन नदी के पश्चिम में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। जॉर्डन के पश्चिम में देखेंगे तो वहाँ पे एक नदी प्रवाहित होती है, जॉर्डन नदी, उसके पश्चिम में स्थित है। तो इसी के कारण चूंकि इसको वेस्ट बैंक के नाम से जाना जाता है। ये टोटल जो एरिया है वो 6555 वर्ग किलोमीटर का है और यह इस पर अभी फिलिस्तीनी समुदाय रहते हैं, उनका नियंत्रण है, जो है कि वो लोग रहते हैं, उनको थोड़ा स्वायत्तता मिली है। लेकिन सही बात है, 1967 में इजराइल ने इस पर अपना नियंत्रण ले लिया था और अभी भी इसका नियंत्रण है, लेकिन पूरी तरह से इजराइल का यह भाग नहीं है। और इसीलिए कहा था इजराइल ने कि वो क्या करेगा, वेस्ट बैंक पर कब्जा करेगा। और इसको ये जो बढ़ती हुई गतिविधियां को इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने इसकी काफ़ी आलोचना की और कहा कि ये तो अंतर्राष्ट्रीय रूप से जो जिनेवा संधि है उसका उल्लंघन है, क्योंकि आप पहले आपने क्या किया, मिलिट्री शासन के द्वारा उस पर अपना नियंत्रण स्थापित किया, अब क्या कर रहे हो आप उस पर कब्जा करके आप उसको अपना भाग बनाना चाहते हो, तो ये जिनेवा संधि का क्या है, उल्लंघन है। तो देखिए इसमें क्या हुआ, जितने कथन हैं सब क्या है, सही है। तो हमारे जो आंसर होगा वो क्या होगा, डी, अर्थात सभी कथन सही है।
अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। आसियान की स्थापना 12 अगस्त 1968 में हुई थी। वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या 10 है। फिर उसके बाद है तीसरा भी ऑप्शन आपके पास कि कंबोडिया को 2000 में आसियान में शामिल किया गया था। ये देखिए फैक्चुअल प्रश्न भी है, लेकिन अच्छा प्रश्न है। इसका सचिवालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। अब देखिए आपको थोड़ा सा अगर आपके फैक्ट पर पकड़ होगी तो ये प्रश्न बहुत आसान भी है। उपरोक्त में से सत्य कथनों वाले विकल्प का आपको चयन करना है। चारों कथन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। पहले कथन पर अगर हम बात करें कि आसियान की स्थापना 12 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को हुई थी तो गलत है। इसकी स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को, अर्थात 8 अगस्त 1967 को इसकी स्थापना हुई थी, तो इस तरह से गलत है। लेकिन दूसरा जो है कि इसकी सदस्य संख्या 10 है, बिल्कुल सही है। कंबोडिया को वर्ष 2000 में नहीं मिलाया गया था, इसमें शामिल किया गया 1999 में शामिल किया गया, इस तरह से ये गलत है। और इसकी राजधानी जो है वो जकार्ता में, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में इसका सचिवालय है, बिल्कुल सही है। तो पहला जो है कि वह क्या है, डेट के हिसाब से गलत हो गया है, इस वजह से वो गलत है, और कंबोडिया भी डेट के हिसाब से गलत हुआ है। तो इस तरह से पहला और तीसरा कथन जो है वह क्या है, गलत है। तो आपके पास जो ऑप्शन बचेगा वह क्या बचेगा, 2 और 4, अर्थात विकल्प चुनेंगे आप सी। आगे बढ़ते हैं अगले पे। आसियान की स्थापना निम्न उद्देश्यों के लिए की गई थी, विचार कीजिए, बताइए उद्देश्य अगर आपको पता होंगे तो प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला आपके लिए। क्षेत्रीय शांति तथा स्थिरता को बढ़ावा देना, सभी प्रकार की आर्थिक, ध्यान दीजिए शब्द है सभी प्रकार की आर्थिक क्रियाओं अर्थात कृषि, उद्योग, व्यापार, परिवहन, संचार में सहयोग कर लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाना। इसका उद्देश्य आसियान को one vision, one identity, one community के रूप में प्रस्तुत करना है। चौथा है इसके तीन स्तंभ, आसियान आर्थिक समुदाय, आसियान राजनीतिक सुरक्षा समुदाय और तीसरा है सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय। तीन इसके जो है कि स्तंभ हैं। अब आपको बताना ये है उपरोक्त में से सत्य कथन कौन से हैं। तो अगर आपने ध्यान दिया होगा और सभी आसियान वाले टॉपिक को समझा होगा तो इसके जितने कथन हैं वो सभी कथन क्या हैं, सही हैं। आंसर होगा आपका डी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर जो कि वायरस से रिलेटेड है। वायरस एक विषाणु जनित सूक्ष्म जीव है। अब आपको पता होगा सूक्ष्म जीव होता है कि बड़ा जीव होता है। बताइए इसने जो है कि पूरी दुनिया को लॉक कर दिया है। यह सूक्ष्म जीव अपना विकास एवं प्रजनन जीवित कोशिकाओं के संपर्क में आने से करता है। तीसरा विकल्प है यह वायरस डीएनए और आरएनए दोनों प्रकार के होते हैं। चौथा विकल्प है आरएनए वायरस का एक प्रकार इन्फ्लुएंजा वायरस होता है। अब आपको देखिए कौन कौन से सही है कथन, ये आपको डिसाइड करना है। तो एक विषाणु जनित सूक्ष्म जीव है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा, प्रश्न यह जो है कि विकल्प इजी है। अब दूसरा जो है कि यह सूक्ष्म जीव अपना विकास प्रजनन जीवित कोशिकाओं के संपर्क में आने में करते हैं, बिल्कुल सही है। जैसे आप ही देखिए इस समय आपसे कहा जा रहा है कि आप कम मिलिए, तो कोरोना वायरस मान लीजिए कहीं किसी को कोरोना हुआ और उसने कोई चीज़ छू दी और मान लीजिए मेटल है, लकड़ी है, कुछ भी है, तो उस पर जो रहेगा कोरोना धीरे धीरे कुछ दिन बाद अपने आप क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। लेकिन वो अगर वह आपके एक्टिव सेल अर्थात आपके हाथ के संपर्क में आ गया, किसी माध्यम से आपने फिर उसको मुँह, उस हाथ को मुँह पर लगा लिया, नाक पर लगा लिया, वो अंदर चला गया, तो जीवित कोशिकाओं के संपर्क में जब आ जाएगा तो अपना तेज़ी से विकास करेगा। तो इस तरह से स्टेटमेंट दूसरा भी सही है। वायरस डीएनए और आरएनए दोनों प्रकार के होते हैं, बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले ही जी फोर वायरस जब मैंने बताया था और कोरोना के लिए जो कोविड नाइन्टीन का जो प्रॉब्लम जो हमने उसमें भी डिस्कस की थी, दोनों आरएनए प्रकार के होते हैं, तो मतलब कोरोना और जी फोर ए दोनों। तो इस तरह से डीएनए और आरएनए दोनों प्रकार के होते हैं, बिल्कुल सही है। और उसके बाद है आरएनए वायरस एक प्रकार का इन्फ्लुएंजा वायरस होता है, ये भी सही है। इन्फ्लुएंजा का मतलब होता है जिसमें बुखार आता है, खांसी आती है, इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं इसमें। तो कुल मिलाकर ये जो है कि जितने स्टेटमेंट है सभी आपके सही हैं, तो इसलिए आंसर होगा आपका एक दो तीन चार। आगे बढ़ते हैं, सभी विकल्प इसके सही हैं। इन्फ्लुएंजा वायरस तीन प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार हैं, influenza A, influenza B, influenza C. इनमें से कौन सा वायरस मनुष्यों को विशेष रूप से प्रभावित करता है लेकिन मनुष्यों को कम हानि पहुंचाता है? प्रश्न बहुत शानदार है, ध्यान दीजिए। इन्फ्लुएंजा वायरस तीन प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार हैं, इन्फ्लुएंजा ए, बी और सी। इनमें से कौन सा वायरस मनुष्यों को विशेष रूप से प्रभावित करता है लेकिन मनुष्यों को हानि कम पहुंचाता है? विकल्प हैं आपके पास influenza A virus, influenza A B virus, influenza C virus और इन्फ्लुएंजा सी। अब आप देखिए इसमें आपने डिसाइड कर ही लिया होगा, तो यहाँ पर जो आपका विकल्प है सी, ये बिल्कुल सही है। बी वायरस के इन्फ्लुएंजा बी के संदर्भ में बताया जा रहा है। इन्फ्लुएंजा ए क्या होता है कि वह जानवरों से मनुष्य में आता है, लेकिन क्या होता है कि जो इन्फ्लुएंजा बी होता है यह क्या होता है कि इसके संपर्क में, अगर आप इसमें इसकी विशेषताओं को देखेंगे तो यह क्या होता है, जब मनुष्यों से मनुष्यों के बीच में आता है तो मनुष्यों को ज़्यादा प्रभावित करता है। ये जरूर है कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, डेथ रेट बहुत कम होती है, लेकिन फिर भी यह मनुष्यों में विशेष रूप से फैलता है। जबकि ये जो वायरस है वह क्या होता है, वह जानवरों से मनुष्य में आता है। बी मनुष्यों से मनुष्यों में फैलता है, लेकिन अगर वायरस बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है, कोरोना की तरह नहीं है, तो उसका जो है कि प्रभाव सीमित होता है। जो इन्फ्लुएंजा सी है वो बहुत क्या होता है, कमज़ोर होता है और बहुत उसके जो सिम्टम्स हैं या उसके जो बीमारियां हैं वो काफ़ी वीक होती हैं। तो इसलिए आपका यहाँ पर आंसर होगा जो है कि बी, सी विकल्प सही है, इन्फ्लुएंजा बी के संदर्भ में ऐसा कहा गया था। जी फोर वायरस क्या है देखिए, यह एक विषाणु जनित सूक्ष्म जीव है जो H one एन वन का ही एक विकसित स्वरूप है। यह वायरस जानवरों से मनुष्य में संचारित होता है। तीसरा विकल्प है, यह वायरस अपने विकास के लिए जीवित और अजीवित कोशिकाओं को अपना घर बनाता है। चौथा, इसका सर्वाधिक घातक प्रभाव मैक्सिको से प्रारंभ हुआ था। अब आप इसको क्या करना है, इसमें से कौन से कथन सही नहीं है, अर्थात असत्य कथन है वो आपको चुनने हैं। एक एक करके कथनों पर विचार कर लीजिए कि देखिए यह एच वन एन वन का ही विकसित स्वरूप है, बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट सही है। यह जो है कि वायरस जानवर से मनुष्य में संचारित होता है, जी हाँ ये होता है। अभी जैसे चीन में इसका प्रभाव देखा जा रहा है, कई लोगों के यहाँ पे देखा गया कि जो लोग सुअर पालन करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, उनमें से मनुष्यों में संचारित हो रहा है, बिल्कुल सही है। यह वायरस अपने विकास के लिए जीवित और अजीवित कोशिकाओं को अपना घर बनाता ही गलत है, क्योंकि यह जो जीवित और अजीवित कोष, जब भी कोई वायरस आएगा तो जीवित कोशिका के जब संपर्क में आएगा तभी अपना विकास करेगा। अभी मैंने कुछ देर पहले ही आपको बताया, तो ये स्टेटमेंट गलत है। चौथा, इसका सर्वाधिक घातक प्रभाव मैक्सिको से प्रारंभ हुआ तो नहीं, ये चीन में इसके लक्षण अभी देखे जा रहे हैं। हाँ, एच वन एन वन जो मूल वायरस था उसका प्रारंभ जो है कि मैक्सिको से हुआ था। तो देखिए इसमें क्या है, आपके कथन तीसरा और चौथा गलत निकल गए, सही विकल्प नहीं है। तो आपका देखिए जो डी विकल्प है कि केवल तीन और चार जो है कि सही नहीं, ये आंसर होगा, क्योंकि तीन और चार जो स्टेटमेंट हो गलत हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। गंगोत्री नेशनल पार्क के संदर्भ में आपको कथनों पर विचार करना है, करिए। यह पार्क उत्तराखंड राज्य के उत्तरी भाग में उत्तरकाशी जिले में अवस्थित है, आपको पता होगा। दूसरा स्टेटमेंट है, इस पार्क में हरे भरे घास के मैदान के साथ साथ शंकुधारी वन एवं हिमनद पाए जाते हैं, आपको पता होगा। तीसरा, गंगोत्री ग्लेशियर का गोमुख इसी उद्यान में स्थित है जहां से गंगा नदी का उद्गम होता है। चौथा है, यह उद्यान क्षेत्र गोविंद राष्ट्रीय उद्यान और केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य के बीच एक जीवंत निरंतरता बनाता है। अब आपको क्या है, उपरोक्त कथनों में से कौन सा विकल्प सही है, अर्थात सही कथनों के विकल्प को चुनना है। आप एक एक करके आसानी से इसको चुन सकते हैं। चलिए चुनते हैं। यह उत्तराखंड राज्य के उत्तर, उत्तरी भाग में उत्तरकाशी जिले में अवस्थित है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर घास के मैदान भी मिल जाएंगे और हिमनद है, हिमनद जैसे गोमुख हिमनद, यहाँ से गंगा नदी का उद्गम होता है, बिल्कुल सही है। ऊंचाई पे है, शंकुधारी वृक्ष भी मिलते हैं, बिल्कुल सही है। और यह जो क्षेत्र है गोविंद राष्ट्रीय उद्यान और केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य के बीच जीवंत निरंतरता प्रदान करता, ये भी सही है। तो कुल मिलाकर सभी विकल्प सही हैं, तो सी आंसर हो जाएगा वन टू थ्री फोर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गंगोत्री नेशनल पार्क काले भालू, भूरे भालू, कस्तूरी मृग, हिम तेंदुए जैसे दुर्लभ जीवों का आश्रय स्थल। ये प्रश्न बहुत कठिन हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। बी आर ओ अर्थात बॉर्डर रोड, रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक स्ट्रेटेजिक सड़कों का निर्माण कार्य किया जा रहा है। तीसरा विकल्प, गंगोत्री नेशनल पार्क में ऊँची पर्वतमाला, गहरे दर्रे, चट्टानी नुकीले हिमनद, संकरी घाटियाँ आदि इसकी मुख्य विशेषता हैं। हाल ही में उस, इस उद्यान में सड़कों के विकास के लिए उत्तराखंड राज्य वन्य जीव सलाहकार बोर्ड ने वन भूमि के हस्तांतरण वाले प्रस्ताव को मंजूरी देने से इनकार कर दिया है। अब देखिए कौन सा विकल्प सही है, तो एक एक करके अगर हम कथनों पर विचार करें तो ये जो पहला है कि काले भालू, भूरे भालू, कस्तूरी मृग, ये हिम तेंदुए सभी एक ही जगह मिल जाते हैं, बिल्कुल सही है। उसके बाद जो, अ, बी आर ओ के संदर्भ में है कि ये स्ट्रेटेजिक सड़कों का निर्माण करते हैं, ये भी सही है। तीसरा जो स्टेटमेंट है कि गंगोत्री ने, अ, जो है कि ये गंगोत्री नेशनल पार्क में ऊँची पर्वतमाला, गहरे दर्रे, ये सभी चीज़ें, ये भी सही है। ये जो चौथा स्टेटमेंट है यही गलत है। इसमें लिखा यह है कि जो वन बोर्ड, जो उत्तराखंड राज्य वन्य जीव सलाहकार बोर्ड है, इसने, अ, भूमि हस्तांतरण के प्रस्ताव को मंजूरी देने से मना कर दिया। नहीं, इसने मंजूरी दे दी है। स-, इसलिए दे दिया है क्योंकि इस समय जो एल ए सी पे तनाव है, इसके लिए ज़रूरी है कि हर जगह भारतीय आर्मी तुरंत पहुँच सके, उसके लिए रोड का निर्माण किया जाना जरूरी था, तो उसके लिए इसने अनुमति दे दी है। तो देखिए हमें सही विकल्प का चयन करना है, तो हमारा आंसर होगा सी वन टू थ्री। आगे बढ़ते हैं क्योंकि चौथा तो गलत ही था। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, नमामि गंगे परियोजना पर विचार कीजिए। यह परियोजना शत प्रतिशत केंद्र पोषित योजना है। दूसरा, इस योजना का क्रियान्वयन केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। तीसरा, इस परियोजना में विश्व बैंक द्वारा हाल ही में 45 अरब रुपए की सहायता दी गई है। चौथा, यह एक 15 वर्षीय योजना है जिसके तहत 5 राज्यों में गंगा को साफ किया जाएगा। उपरोक्त में से कौन सा विकल्प जो है कि सही है आपको यह बताना है। आपने I hope decide भी कर लिया होगा, ये तो काफ़ी इजी प्रश्न है, फिर भी चलिए देख लेते हैं। इसमें से अगर जो चौथा विकल्प है, ये जो 15 वर्षीय योजना है, इसकी जगह अगर 18 वर्षीय योजना ये होता तो बिल्कुल सही होता। इस तरह से यह स्टेटमेंट गलत है। बाकी जो तीनों स्टेटमेंट है आप देखिए कि यह सौ हंड्रेड परसेंट जो है कि केंद्र पोषित योजना है, बिल्कुल सही है। इसका जो क्रियान्वयन किया जा रहा है वो केंद्रीय जल संसाधन मंत्रालय जो, जो उसके साथ गंगा का नाम जुड़ा है उसके द्वारा किया जा रहा है। साथ ही साथ अभी 45 अरब रुपए की सहायता दी गई है और इसके वजह से कुछ प्रोजेक्ट जो हमारे डिले हो रहे थे वो नहीं होंगे, हम आसानी से उनको कर सकेंगे। तो इस तरह से जो है कि सही विकल्प 1 2 3 हमारा क्या होगा, फिर से आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, शिवालिक वन क्षेत्र के संदर्भ में विचार कीजिए। इस वन क्षेत्र की सीमा हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड से लगती है। इस वन क्षेत्र के शिवालिक वन प्रभाग मेरठ वन प्रभाग के एक एरिया को सम्मिलित कर वर्ष 2009 में हाथी रिजर्व घोषित किया गया था। हाल ही में इस वन क्षेत्र को सहारनपुर मंडल आयुक्त द्वारा इसे टाइगर रिजर्व घोषित करने का प्रस्ताव केंद्र सरकार को दिया गया है। इसमें बाघों की संख्या में हो रही कमी को जो है कि दूर किया जा सकता है। अब देखिए उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। एक एक करके कथनों पर विचार करें। शिवालिक वन क्षेत्र के संदर्भ में हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड की सीमा से लगा हुआ यह क्षेत्र है सहारनपुर का, बिल्कुल सही है और इस तरह से ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा इसमें कहा है कि शिवालिक वन प्रभाग तथा मेरठ वन प्रभाग, मेरठ नहीं बिजनौर वन प्रभाग के एक एरिया को सम्मिलित कर वर्ष 2009 में इस क्षेत्र को जो है कि हाथी रिजर्व घोषित किया गया था। तो यह स्टेटमेंट गलत है। और इसमें दूसरा, तीसरा जो विकल्प कहा गया है कि सहारनपुर मंडल आयुक्त द्वारा टाइगर रिजर्व घोषित करने का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा, जी नहीं राज्य सरकार को भेजा गया है और राज्य सरकार अब केंद्र सरकार को भेजेगी। तो इस तरह से ये जो दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट है ये गलत है, बाकी सब सही है। तो कौन सा कथन सत्य है तो आपका जो है कि देख लीजिए, हमने क्या बताया कि दूसरा और तीसरा गलत है तो एक और चार क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कलादान प्रोजेक्ट पर आपको विचार करना है। इस प्रोजेक्ट के तहत कल कोलकाता बंदरगाह को म्यांमार के सितवे बंदरगाह से जोड़ा जाएगा। दूसरा, इस प्रोजेक्ट के द्वारा लुक ईस्ट और एक्ट ईस्ट को आगे बढ़ाया जाएगा। तीसरा, इस प्रोजेक्ट के माध्यम से पूर्वोत्तर भारत में भारतीय सेना मजबूत होगी। यह चौथा विकल्प है, यह प्रोजेक्ट केवल भारत द्वारा तैयार किया जा रहा है। उपरोक्त में से असत्य कथन का आपको चयन करना है। तो जो आपका ये चौथा विकल्प है यही क्या है, गलत है, बाकी सब सही है। बिल्कुल सही है कि कोलकाता बंदरगाह को म्यांमार के सितवे से जोड़ा जाएगा और फिर उसके बाद पलेतवा कलेतवा से होते हुए भारतीय जो है कि मार्ग से जो है कि हम भारतीय सीमा तक पहुंचेंगे और वहां से फिर हम पूर्वोत्तर पहुंच जाएंगे। और इसके वजह से भारत जो अगर ये प्रोजेक्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है, जिसको चीन के द्वारा कई तरीके से रोकने का विचार किया जा रहा है, अड़ंगे लगाए जा रहे हैं और जो वहाँ के आतंकी समूह हैं उनकी फंडिंग की जा रही है, तो लेकिन ये अगर ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है हंड्रेड परसेंट तो पूर्वोत्तर भारत में भारतीय सेना मजबूत होगी। तो इस तरह से और चौथा स्टेटमेंट केवल भा, यह भारत द्वारा तैयार किया जा रहा है, जी नहीं, ये म्यांमार का भी इसमें सहयोग लिया जा रहा है। तो इस तरह से जो चौथा विकल्प है यही गलत है, बाकी सब सही है। तो आपको असत्य कथन का चयन करना, केवल चार जो है कि आपका सत्य कथन हो जाएगा। अगला स्टेटमेंट प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, पिनाका मिसाइल सिस्टम के संदर्भ में आपको विचार करना है। इस मिसाइल सिस्टम को डीआरडीओ एवं रूस द्वारा विकसित किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट, इसका प्रयोग अभी तक कभी नहीं किया गया है। तीसरा है, इस समय Tata power, SED, Larsen and Toubro और आयुध कारखाना बोर्ड द्वारा इसका उत्पादन किया जा रहा है। चौथा, यह चौवालीस सेकेंड में बारह रॉकेट दागने में सक्षम है। अब आपको क्या करना है, इसमें से कौन सा कथन असत्य है आपको ढूंढना है। असत्य कथनों का देखिए चयन कर लेते हैं। इसको देखिए लिखा गया डीआरडीओ रूस द्वारा विकसित किया गया है, जी नहीं, इसको डीआरडीओ दोनों ने ही विकसित किया गया है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया।
इसका प्रयोग अभी कभी नहीं किया गया, ये भी गलत है, क्योंकि जो कारगिल का युद्ध हुआ था उसमें हम इसका प्रयोग कर चुके हैं, इसको हमने डिप्लॉय किया था। तो पहला और दूसरा विकल्प जो है कि क्या है, गलत है, और जो तीसरा और चौथा सही है। हमें चुनना है असत्य कथन, तो पहला और दूसरा असत्य कथन है, इसलिए हमारा विकल्प होगा सी। आगे बढ़ते हैं, अस्त्र मिसाइल पर विचार कीजिए। यह मिसाइल जमीन एवं हवा से मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है, अर्थात ये जमीन और हवा से मार कर सकता है। दूसरा है, इसमें ठोस एवं द्रव दोनों ईंधन का प्रयोग किया जाता है। तीसरा, यह सामने से आने वाली ऐसी मिसाइलों से निपटने में भी सक्षम है जो अपना दिशा बदलती रहती हैं। चौथा, इसकी मारक क्षमता 100 किलोमीटर से अधिक है। उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? आप एक एक करके कथनों पर विचार कर लीजिए। यह है कि मिसाइल जमीन एवं हवा से मार करने वाली नहीं, यह एयर टू एयर जो है कि क्या करती है, मार करती है, तो इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा है कि ये ठोस और द्रव दोनों ईंधन का प्रयोग, जी नहीं, इसमें ठोस ईंधन का प्रयोग होता है, तो पहले और दूसरे विकल्प क्या हो गए, गलत हो गए। उसके बाद जो है कि ये जो तीसरे और चौथे विकल्प हैं ये बिल्कुल सही हैं। हमें चुनना है सत्य कथन, तो हमारा आंसर होगा ए, तीन और चार। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि ओ बी ओ आर के संदर्भ में है। यह व्यापार मार्ग ओ बी ओ आर आप जानते होंगे कोई व्यापार मार्ग है। यह व्यापार मार्ग चीन को मध्य एशिया और अरब से जोड़ता है। दूसरा, सिल्क रोड शब्द का पहली बार प्रयोग या उपयोग 1877 में जर्मन भूगोलविद फर्डिनेंड वॉन रिख्टोफेन द्वारा किया गया था। तीसरा, यह नेटवर्क टीम को, यह जो है कि नेटवर्क अर्थात यह जो जाल है यह चीन को, टीम नहीं, चीन को लैटिन अमेरिका, अफ्रीका और दक्षिण पूर्व एशिया को जोड़ेगा। चौथा है, ओबीआर के वित्त पोषण के लिए वर्ष 2014 में 100 अरब डॉलर का सिल्क रोड फंड की स्थापना की गई थी। उपरोक्त में से कौन से विकल्प सही हैं यह आपको बताना है। चलिए बता दीजिए। तो देखिए चौथा जो विकल्प है यही गलत है। वर्ष 2014 में सही बात है कि जो है कि इसके लिए एक फंड बना था ओबीआर वित्त पोषण के लिए, लेकिन वह 40 अरब डॉलर का था ना कि 100 अरब डॉलर का, यह गलत हो गया। तीसरा जो स्टेटमेंट है कि यह जो नेटवर्क है चीन को लैटिन अमेरिका, लैटिन अमेरिका इसमें नहीं है, यूरोप है, अफ्रीका है, दक्षिण पूर्व एशिया है, मध्य एशिया है, ये और जो है कि मध्य यूरोप वाला क्षेत्र ये शामिल, लैटिन अमेरिका इसमें शामिल नहीं है। तो इस तरह से तीसरा और चौथा गलत हो गया। बाकी जो विकल्प हैं एक और दो सही हैं, इसलिए आंसर होगा, इसमें हमें क्या चुनना था कि कौन सा विकल्प सही है, तो आंसर होगा ए, एक और दो विकल्प सही हैं। आगे बढ़ते हैं, भारत के अटॉर्नी जनरल के संदर्भ में आपको विचार करना है, करिए विचार। इनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है, जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर से संबद्ध है। कथन दो, यह संसद के दोनों सदनों में बोलने अथवा कार्रवाई में भाग लेने या दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में शामिल होने एवं मताधिकार में भाग लेने का अधिकार इनको होता है। तीसरा, यह भारत सरकार के विरुद्ध कोई सलाह नहीं दे सकते। चौथा, के के वेणुगोपाल को 30 जून 2017 को मुकुल रोहतगी के बाद देश के चौदहवें अटॉर्नी जनरल नियुक्त किए गए। अब आपको क्या करना है, असत्य कथन का चयन करना है। एक एक करके असत्य कथन का चयन कर लेते हैं। तो देखिए, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, इसलिए यहाँ लिखा है प्रधानमंत्री, पहला गलत हो गया। आर्टिकल 76 सही लिखा है, लेकिन प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्ति की बात की गई है, इसलिए गलत हो गया। यह इसमें साथ दूसरे स्टेटमेंट में लिखा है कि मताधिकार का इनको अधिकार है, ये भी गलत है, मताधिकार का अधिकार नहीं है, हम बैठक में शामिल हो सकते हैं। तीसरा स्टेटमेंट जो है कि सरकार के विरुद्ध कोई सलाह नहीं दे सकते, बिल्कुल सही है। और जो चौथा विकल्प है कि वेणुगोपाल को 30 जून 2017 को मुकुल रोहतगी के बाद चौदहवें अटार्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया था, ये गलत है, पंद्रहवें अटार्नी जनरल के रूप में इनको नियुक्त किया गया था। तो इस तरह से अगर हम देखें तो केवल स्टेटमेंट तीसरा जो है क्या है वह सही है, बाकी गलत हैं। तो हमें असत्य कथनों का चयन करना है। तो क्या हो जाएगा कि हमारे एक दो चार अर्थात तीन तो हमारा चूंकि गलत है, सॉरी तीन तो हमारा सही है, तो हमें असत्य कथन का चुनना है, वह क्या हो जाएगा एक दो चार। तो इस तरह से हमने डिस्कस किया आज के MCQ. आपके प्रश्नों का आपके उत्तर का जवाब है कि कितने आपके प्रश्न सही हुए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, thank you so much.